काली यानी वो समय है। काली की पूजा कई सदियों से होती आई है। अंत में आपकी खोपड़ी भी एक दिन उनकी माला में टंगी होगी, क्योंकि काली समय है। काली का मतलब खालीपन या स्पेस भी होता है।
तो प्रकाश जो मुंबई से हैं, पूछते हैं कि जब मेरे पास करने को कुछ नहीं होता तो मैं टाइम कैसे किल करूँ?
मुझे खुशी है आप सब समझ गए।
Oh.
मुझे नहीं पता था मुंबई में लोगों के पास कोई काम नहीं है। आमतौर पर वो बिज़ी लोग होते हैं। तो आप टाइम को किल करेंगे? नहीं, टाइम आपको हर घड़ी किल कर रहा है। ये समय है जो आपको मारता है, आप समय को कभी नहीं मारते। अब आप मुंबई में हैं और आपको आजकल जो काली को लेकर विवाद चल रहा है उसके बारे में पता होगा। मुझे पता है ये एक राजनीतिक विवाद है, पर अब जब काली की बात हो ही रही है तो मैं आपको काली का मतलब बताता हूँ। काली यानी वो काल या समय है। उनके गले में जो ये इतनी खोपड़ियाँ हैं, मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें कि आज ये जो काली की भयंकर और युद्धों की रानी वाली तस्वीरें हैं, वो जो राक्षसों के सिर काटती हैं और ये सब, ये तस्वीरें केवल करीब चौदह से पंद्रह सौ साल पुरानी हैं, पर काली की पूजा कई सदियों से होती चली आ रही है। तो ये हाल ही की तस्वीरें हैं और पिछले दो तीन शताब्दियों में काली को लेकर ऐसे एक उदार माँ वाले गुण जोड़े जाने लगे हैं। मुझे लगता है कि ये सब बाहरी असर वगैरह की वजह से हुआ है, पर असल में काली यानी समय। अंत में आपकी खोपड़ी भी एक दिन उनकी माला में टंगी मिलेगी, क्योंकि वो समय है, वो महाकाली है। और इसीलिए समय हमेशा नाचता रहता है, समय कभी नहीं रुकता, है ना? आप चाहें तो अपनी घड़ी रोक सकते हैं, पर समय नहीं रुकता। सिर्फ अमेरिकियों को साल में एक घंटा आगे पीछे करने की आदत है, वरना समय हमेशा भागता रहता है। एक बार मैंने टाइम ट्रैवल किया था। देखिए, मैं कोई आम आदमी नहीं हूँ।
Oh.
दुनिया भर के लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि गुरु कुछ अकल की बात कहेंगे, पर मैं मजाक कर रहा हूँ, क्योंकि यही जीवन का ज्ञान है कि आप अपने अस्तित्व के बारे में इतना गंभीर ना हो। थोड़ा मस्ती मजाक किया कीजिए। हाँ नहीं नहीं, लड़के मस्ती मजाक करने का अलग ही मतलब लगा रहे हैं। मैं उसकी बात नहीं कर रहा। अपने आप में खुद पर हंसना सीखिए, क्योंकि आप एक मूर्ख हैं। आप इस छोटे से मिट्टी के गोले पर बैठे हैं जिसे आप पृथ्वी ग्रह कहते हैं, अनंत अंतरिक्ष के बीच में हैं। पर आप खुद के बारे में कितना सोचते हैं और खुद को कितना महत्वपूर्ण मानते हैं, जबकि आप सिर्फ एक कण हैं। समय और स्पेस दोनों के हिसाब से आप इस ब्रह्मांड में बस एक कण भर की जगह लेते हैं।
So Kali represents both time and space. The word Kali means, Kala means time.
तो काली समय और स्पेस दोनों को दर्शाती हैं। काली शब्द का अर्थ है काल यानी समय। काल का अर्थ खालीपन या काली का अर्थ स्पेस या शून्यता भी होता है। तो योग में समय और स्थान दोनों के लिए एक ही शब्द है, क्योंकि हमारी नजर में वो अलग नहीं है। ये केवल मॉडर्न बुद्धि है जो इसे ऐसे समझने की कोशिश कर रही है, क्योंकि स्पेस है, क्योंकि पॉइंट ए और पॉइंट बी है, तो उस दूरी को तय करने में समय लगता है। आप इसे ऐसे क्यों नहीं देखते? क्योंकि समय है, इसलिए पॉइंट ए और पॉइंट बी के होने की संभावना होती है। मैं कह रहा हूं आप इन दो चीजों को लेकर अंडा पहले आया या मुर्गी वाली बहस करते रह सकते हैं, इसलिए हम उन्हें अलग नहीं समझते। आप बहस करते रह सकते हैं, पहले क्या आया, समय पहले है या स्पेस, मुर्गी पहले आई या अंडा, ये होता आ रहा है। जीवन का ज्ञान यूं है। एक दिन शंकरन पिल्लई, ये उनके पुराने कॉलेज के लोगों की मीटिंग थी, कई सालों बाद, करीब पंद्रह बीस सालों बाद, तो वो सारे एक बड़े रेस्टोरेंट में गए जहां सारे के सारे दोस्त, पता है ना जब वो मिलते हैं कैसे उन्हें जोर से बोलना पड़ता है,
Hello? <laughs>
क्योंकि दस मिनट में उनमें से आधे लोग लगभग टल्ली होते हैं। आपको बहुत जोर से बोलना पड़ता है ताकि आपके मुंह बोले दोस्त आपकी बात सुन सकें, जिन्हें आपने पंद्रह साल से देखा तक नहीं है, पर आप बहुत अच्छे दोस्त हैं, ठीक है? तो सभी लोग पीने और बात करने में बिजी थे और शंकरन पिल्लई, सभी ने हर तरह का खाना ऑर्डर किया। शंकरन पिल्लई बस भोजन का इंतजार कर रहे थे, उन्हें भूख लगी है, उन्हें बातचीत में कोई दिलचस्पी नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है कि कॉलेज में भी उनके दोस्त बकवास ही करते थे, अब भी।
बकवास तरक्की कर लेती है। हाँ। देखिए, आप अपने टीनेज वाले बच्चों की बातें सुने, वो कैसे कुचू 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 करते रहते हैं। आप सोचते हैं ये क्या नॉनस्टॉप बकवास कर रहे हैं। पर जब वो आपकी बातें सुनते हैं तो कहते हैं ये फालतू बकवास है। क्योंकि बड़ों को लगता है उनकी बकवास ने तरक्की कर ली है। असल में कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं हुआ है। वही बातें हैं जो अलग अलग रूप ले लेती हैं। तो शंकरन पिल्लई भोजन के इंतज़ार में बस बैठे रहे। फिर ये बहस छिड़ गई। मुर्गी पहले आई या अंडा पहले? इन सारे लोगों के बीच बड़ी बहस होने लगी। वो लगभग लड़ने पर आ गए। तभी किसी ने शंकरन पिल्लई को कोहनी मारी और कहा, अरे ये क्या है? आप ऐसे कैसे बैठे हैं? आपको क्या लगता है? मुर्गी पहले आती है या अंडा पहले आता है? शंकरन पिल्लई ऐसे देखकर बोले, उन्होंने जो भी पहले ऑर्डर किया है वो पहले आएगा। तो मिस्टर प्रकाश, काली यानी समय आपको मार रहा है, ऐसा कभी मत सोचिएगा कि आप कभी समय को मार सकते हैं। बात यह है कि आप समय का कुछ नहीं कर सकते। आप ना तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ना उसे मार सकते हैं। आप अपना इस्तेमाल कर सकते हैं या खुद को मार सकते हैं। ये आप कर सकते हैं।